दोस्तों, अगर आप भी अपने एटीएम यानी डेबिट कार्ड का पिन जनरेट करना चाहते हैं लेकिन मेन ब्रांच एटीएम पर जाना नहीं चाहते, आप चाहते हैं कि ये सारा प्रोसेस आप घर बैठे अपने मोबाइल फ़ोन से ही कर पाएँ, तो इस वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर लेना, क्योंकि आज की इस वीडियो में हम पीएनबी यानी पंजाब नेशनल बैंक के एटीएम कार्ड का घर बैठे अपने मोबाइल फ़ोन से ही लाइव आपको डेमो दिखाने वाले हैं कि किस तरह से आप अपने एटीएम कार्ड का पिन जनरेट कर पाएंगे और ये पिन जो है परमानेंटली जनरेट हो जाता है। इस पिन को कैसे जनरेट करना है इसी वीडियो में हम आपको लाइव दिखाने वाले हैं। तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर देना, जिससे इसी तरह की और भी हेल्पफुल वीडियो सबसे पहले आपको मिलती रहे।
पीएनबी एटीएम कार्ड का पिन जनरेट करने के लिए दोस्तों आपको सबसे पहले पीएनबी वन का ये एप्लीकेशन है, इसको अपने मोबाइल फ़ोन में ओपन कर लेना है। ये एप्लीकेशन आपको ईजिली प्ले स्टोर से मिल जाएगा, इसको आपको इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉल कर लेने के बाद आपको इसको लॉगिन कर लेना है। लॉगिन कर लेने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। अगर आपको पीएनबी वन एप्लीकेशन लॉगिन नहीं कर पा रहे हैं, कोई प्रॉब्लम आ रही है, तो इससे पहले एक वीडियो हमने बनाया था जिसमें आधार एईपीएस इनेबल करने का जो प्रोसेस दिखाया था, उसमें कंप्लीट प्रोसेस दिखाया है कि किस तरह से आपको पीएनबी वन एप्लीकेशन में लॉगिन करना है। उस वीडियो को देख लेना, वीडियो का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और पीएनबी का न्यू बैंक अकाउंट ओपन कैसे करना है जीरो बैलेंस का, उसका भी वीडियो का जो लिंक है आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो अभी हम पीएनबी वन एप्लीकेशन से आपके पीएनबी एटीएम कार्ड का जो पिन जनरेट करना है, तो परमानेंटली घर बैठे कैसे अपने एटीएम कार्ड का पिन जनरेट कर पाएंगे, यही प्रोसेस दिखाने वाले हैं। तो जैसे ही आप पीएनबी वन एप्लीकेशन को लॉगिन कर लेंगे तो आपके सामने इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाता है। इंटरफेस ओपन हो जाने के बाद आपको इसी तरह से नीचे की तरफ आना है। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, जैसा कि यहाँ पर आप देख सकते हैं सर्विसेज का। तो जो सर्विसेज का ऑप्शन है इस पर ही आपको क्लिक कर देना होता है। जैसे ही आप सर्विसेज वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देते हैं, क्लिक करते ही आपको ऊपर से सेकंड जो ऑप्शन है डेबिट कार्ड का, इस वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करते ही आपको apply for new debit card, virtual debit card, cardless cash withdrawal, update ATM limit, update POS limit, update e com limit, update contactless limit, debit card on off, enable या डिसेबल डेबिट कार्ड और हॉट लिस्ट डेबिट कार्ड। और यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा जनरेट ग्रीन पिन। तो यहाँ पर आपको जनरेट ग्रीन पिन का जो ऑप्शन है इसी पर आपको क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको अपने इसी मोबाइल नंबर पर एक एसएमएस टाइप करना होगा। आपको कैपिटल लेटर में लिखना होगा DCPIN। इसके बाद आपको स्पेस देना होगा। इसके बाद आपका जो डेबिट कार्ड यानी जो एटीएम कार्ड है इसका जो 16 डिजिट का नंबर होता है वो यहाँ पर आपको टाइप कर देना है। यहाँ पर एक नंबर दिया गया है five six zero seven zero four zero, या आपको दूसरा नंबर दिया है nine two six four zero nine two six four zero. इस नंबर पर आपको सेंड कर देना है। तो वहाँ से आपको एक ओटीपी रिसीव हो जाएगा।
सिक्स डिजिट का ओटीपी जो रिसीव होगा उस ओटीपी की यहाँ पर आपकी आवश्यकता पड़ने वाली है। तो सबसे पहले इस प्रोसेस को हम कंप्लीट कर लेते हैं। यहाँ पर सबसे पहले हम अपने फ़ोन में जो एसएमएस का एप्लीकेशन होता है, टेक्स्ट का एप्लीकेशन, इसको ओपन करेंगे। स्टार्ट चैट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पर आपको five six zero seven zero four zero इस नंबर को टाइप करके सिलेक्ट कर लेना है। अब यहाँ पर टेक्स्ट में एक एसएमएस आपको टाइप कर लेना है। यहाँ पर आपको कैपिटल लेटर में डी सी पी आई एन इतना लिख के आपको स्पेस देना है। अब यहाँ पर आपको अपने एटीएम कार्ड का जो नंबर है सिक्सटीन डिजिट नंबर, वो यहाँ पर आपको टाइप कर लेना है। इस तरह से आपको एटीएम कार्ड के सिक्सटीन डिजिट को यहाँ पर टाइप करना है कैपिटल लेटर में। इसके बाद उसी नंबर से आपको सेंड कर देना है जो मोबाइल नंबर आपके बैंक अकाउंट से रजिस्टर्ड है। यहाँ पर एसएमएस सेंड कर देना है। एसएमएस सेंड होते ही यहाँ पर आपको thank you for debit card pin request OTP will be delivered shortly subject to verification of detail entered. इस ओटीपी की रिक्वायरमेंट पड़ने वाली है। जैसे ही हम पिन जनरेट करेंगे तो जो सिक्स डिजिट की ओटीपी है इसको आपको नोट कर लेना है। ये ओटीपी आपको सेवेंटी टू आवर्स तक वैलिड रहेगी। इससे पहले ही आपको अपना पिन जनरेट कर लेना है। तो फिर से दोस्तों हम पी एन बी वन का जो एप्लीकेशन है इस पर आ चुके हैं। अब यहाँ पर आपको कंटिन्यू का ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा, इस पर ही क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करते ही यहाँ पर आपको आपका अकाउंट नंबर देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर कार्ड नंबर में अपना सिक्सटीन यानी सोलह डिजिट का जो नंबर होता है वो यहाँ पर टाइप कर देना है। इसके बाद यहाँ से आपको अपने कार्ड पर देख लेना है, जो भी एक्सपायरी मंथ है उसको सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद यहाँ से एक्सपायरी ईयर को सिलेक्ट कर लेना है। एक्सपायरी ईयर को सिलेक्ट कर लेने के बाद जो सिक्स डिजिट की ओटीपी रिसीव हुई थी एसएमएस के माध्यम से उसको यहाँ पर टाइप कर देना है। इसके बाद आपको कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पर आपको जो टी पिन होता है यानी जो भी ट्रांजेक्शन पिन है वो यहाँ पर आपको एंटर करना होगा। टी पिन एंटर करते ही आपके सामने कुछ सेकंड्स का यहाँ पर प्रोसेसिंग होगा। इसके बाद यहाँ पर आप जो भी पिन रखना चाहते हैं उसको एंटर न्यू पिन पर आपको टाइप करना है। इसके बाद दोबारा से आपको टाइप कर देना है कंफर्म करने के लिए। इसके बाद नीचे की तरफ आ जाएंगे तो यहाँ पर आपको सबमिट का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, इस पर ही आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पर हमने पिन टाइप कर लिया है, सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देते हैं। तो कुछ सेकंड्स का यहाँ पर आपको वेट करना होगा। तो यहाँ पर जो भी आपका एटीएम कार्ड है यानी जो भी डेबिट कार्ड है उसका पिन सक्सेसफुली सेट हो चुका है। अब आप इस एटीएम का यूज़ करके कहीं भी किसी भी एटीएम से विड्रॉल कर पाएंगे। तो इस तरह से आप अपने एटीएम कार्ड का घर बैठे अपने मोबाइल फ़ोन से ही पिन जनरेट कर पाएंगे।
तो उम्मीद करता हूं दोस्तों आज का ये वीडियो आपको बेहद पसंद आया होगा। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर देना, जिससे इसी तरह के और भी लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलते रहें।